जी देखिए, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है कि लोकसभा में नाथूराम गोडसे को देशभक्त बताने वाले बयान पर साध्वी प्रज्ञा ठाकुर यानी कि सांसद प्रज्ञा ठाकुर पर भारतीय जनता पार्टी ने बड़ी कार्रवाई की है। और हम बता दें आपको कि इस पूरे बयान को लेकर काफ़ी आलोचना का सामना करना पड़ा है बीजेपी को। और यही वजह रही कि संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने साध्वी प्रज्ञा को रक्षा मंत्रालय की संसदीय समिति से निकाल दिया है। इसके साथ ही जो सत्र के दौरान जो बैठकें होंगी, जो बैठकें होने वाली है, संसदीय दल की जो बैठक होगी, उसमें भी साध्वी प्रज्ञा को नहीं आने का फरमान सुनाया गया है। यानी कि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने एक बड़ी कार्रवाई की है। जिस तरीके से लोकसभा में कल उन्होंने बयान दिया था, देशभक्त बताया था नाथूराम गोडसे को, उसके बाद लगातार विपक्ष के निशाने पर बीजेपी आ गई थी और यहाँ पर तमाम विपक्षी दलों के जो है विरोध का सामना करना पड़ा था भारतीय जनता पार्टी को और एक देश में गलत संदेश जा रहा था। यही वजह है कि केंद्रीय आला कमान ने जो है भारतीय जनता पार्टी के जो राष्ट्रीय नेतृत्व है उसने सांसद प्रज्ञा ठाकुर पर बड़ी खबर की है। और यहाँ पर एक और अपडेट ये भी आ रहा है कि साध्वी प्रज्ञा के खिलाफ पार्टी की जो अनुशासन समिति है वो भी कार्रवाई करेगी, उन्हें पार्टी से निष्कासित भी किया जा सकता है। इस तरह की अपडेट अभी हमारे सामने आ रही है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इस बार, क्योंकि उन्होंने पहले भी लोकसभा चुनाव के दौरान नाथूराम गोडसे को देशभक्त बताया था, उस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बयान आया था कि मैं ऐसे लोगों को कभी माफ़ नहीं करूंगा। लेकिन इसके बाद फिर लोकसभा में यानी कि सड़क से सदन तक नाथूराम गोडसे का महिमा मंडित किया गया साध्वी प्रज्ञा के द्वारा। तो ऐसे में बीजेपी अब आक्रामक मोड में नजर आ रही है और माना जा रहा है कि पार्टी से भी सांसद प्रज्ञा ठाकुर को जो है निकाला जा सकता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो बीजेपी के कार्यवाहक अध्यक्ष जेपी नड्डा है, उन्होंने कहा है कि उनका जो वर्डिक्ट आया है, उनका कहना है कि प्रज्ञा ठाकुर का बयान काफ़ी निंदनीय है, इससे पार्टी का जो है निराशा का सामना करना पड़ा है और प्रज्ञा ठाकुर के बयान से जो है भारतीय जनता पार्टी कभी भी ऐसी विचारधारा का समर्थन नहीं कर सक करती है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर बीजेपी ने सांसद प्रज्ञा ठाकुर के बयान से किनारा तो किया ही किया, साथ ही उन पर एक बड़ी कार्रवाई भी कर दी। क्योंकि जिस तरीके से मध्य प्रदेश की बात करें तो तमाम जो कांग्रेस के नेता हैं, जितने भी कैबिनेट मंत्री, खुद मुख्यमंत्री Kamalnath ने ये बयान दिया था कि प्रज्ञा पर क्या कार्रवाई करना है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह को तय करना है। तो साफ तौर पर यहाँ पर बीजेपी के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बड़ा बयान दिया है और उन्हें जो है अब डिफेंस कमेटी की जो समय वो अध्यक्ष सदस्य थी उससे बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है।